तो जय हिंद दोस्तों, आपका अपने चैनल SKM study पर एक बार फिर स्वागत है। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर है मेरे प्यारे बच्चों। यहाँ पर देखिए हम क्या बताने वाले हैं, अच्छी तरीके से आपको समझाएंगे और बताने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर मेरे प्यारे बच्चों हम बताने वाले हैं कक्षा बारह भौतिक विज्ञान, जो कि आपका एक तारीख को पेपर है। तो ध्यान दीजिएगा इसमें क्या क्या चीजें आपको करनी है, क्या क्या चीजें नहीं करनी है, आपको कॉपी कैसे लिखनी है, सारी चीजों को इसमें हमने आपको बताया हुआ है, ठीक है। तो आप सभी लोग हमारे साथ लास्ट तक जुड़े रहेंगे तभी आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा, अन्यथा समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो सभी प्रश्न आपके लिए अनिवार्य हैं, ठीक है। इस प्रश्न पत्र में पांच खंड हैं, आपको हमने बहुत बार बताया हुआ है, बार फिर से बताते हैं क्योंकि ये लिए बहुत आवश्यक है आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, खंड अ, खंड ब, खंड स, खंड द, खंड य, ठीक है। खंड अ बहुविकल्पीय है तब प्रत्येक प्रश्न आपके एक अंक के होंगे। खंड ब में अति लघुत्तरीय है तब प्रत्येक प्रश्न एक अंक के हैं। खंड स की बात करेंगे लघुत्तरीय फर्स्ट प्रकार के हैं, प्रत्येक प्रश्न दो अंक के हैं, ठीक है। खंड द की बात करेंगे लघुत्तरीय सेकंड प्रकार के हैं, प्रत्येक प्रश्न आपके तीन अंक के होंगे, ठीक है। आगे चलिए, यहां पर देखेंगे खंड यह जो है आपके लिए वो विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न आपके पांच अंक के हैं, ठीक है। इस खंड के चारों प्रश्नों में आंतरिक विकल्प का चयन प्रदान किया गया है। ऐसे प्रश्नों में आपके लिए चयन में से केवल एक ही प्रश्न करना है, ठीक है। तो प्रयुक्त प्रश्न में प्रयुक्त प्रतीकों के सामान्य अर्थ हैं, ठीक है, यह आपके लिए हो जाएगा। तो चलिए हम आपको अच्छी तरीके से समझाते हैं, बताने का प्रयास करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए, ठीक है। पहले कॉपी को अच्छी तरीके से आपको समझा देते हैं, कॉपी में क्या क्या चीजें दे रखी हैं। तो कॉपी में देखिए आपका क्या दे रखा है, परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका किसी भाग में अपना नाम न लिखें, ठीक है। और यहाँ पर आपको केंद्र की मुहर रहेगी और यहाँ पर आपको केंद्र व्यवस्थापक की मुहर रहेगी, ठीक है। और केंद्राध्यक्ष एवं कक्ष निरीक्षकों को यह अधिकार होगा कि वे परिषद की परीक्षा में सम्मिलित होने वाले परीक्षार्थियों की तलाशी ले सकते हैं, ठीक है। और उत्तर पुस्तिका के पृष्ठ भाग पर दिए गए निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़ें तथा सावधानी के साथ पालन करें, ठीक है। और देखिए निम्नांकित क्रमांक एक से छह तक की पूर्ति परीक्षार्थी स्वयं करें, जो क्रमांक है एक से छह तक की परीक्षार्थी पूर्ति स्वयं करेंगे। इस उत्तर पुस्तिका का प्रयोग करने से पहले परीक्षार्थी यह भी देख लें कि उस पर वही वर्ष परिच्छिद्रित है जिस वर्ष में वह परीक्षा दे रहा है, ठीक है। परीक्षार्थी सभी प्रविष्टियां शुद्ध एवं स्पष्ट रूप से स्वयं भरें, ठीक है। अब देखिए पहला नंबर क्या है, क्या क्या चीज आपको भरना है एक से छह तक में। पहला आपको क्या करना है मेरे पास बच्चों, अनुक्रमांक, ठीक है। आपको यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपको क्या करना है, अनुक्रमांक अंकों में आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको शब्दों में लिखना है, ठीक है। विषय एवं प्रश्न पत्र की बात करेंगे, विषय आपको यहाँ पर लिखना है, प्रश्न पत्र भौतिक विज्ञान आपको डालना है, प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक तीन सौ छियालीस सी एफ, ठीक है, ये आपको करना है। परीक्षा का दिन यहाँ पे आपको लिखना है, परीक्षा की तिथि एवं पाली, केंद्र का नाम, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है मेरे प्यारे बच्चों, आपको अगर जुड़े रहेंगे तो आप एकदम बेहतरीन तरीके से समझ पाएंगे।
हम आपको एक्चुअल में क्या बताना चाहते हैं, जो क्वेश्चन है, देखिए जो क्वेश्चन हम आपको बताएंगे ना, एग्जैक्टली आपको एग्जाम में वही आने वाले हैं, ठीक है। तो आप सभी क्वेश्चंस को अच्छी तरीके से पढ़ते रहना है, ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चों। तो आपको एकदम अच्छी तरीके से बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान देना होगा। चलिए आगे आपको बताते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। अगला देखिए, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए खंड अ की बात करेंगे, सेक्शन ए की बात करेंगे, ठीक है। क्या है देखिए, श्वेत प्रकाश का प्रिज्म से गुजरने पर किस रंग के प्रकाश का अधिकतम विचलन होता है। जब कोई श्वेत प्रकाश, मेरे प्यारे बच्चों ध्यान दीजिएगा, जब कोई श्वेत प्रकाश, इसमें क्या कर रहा है, जब तो श्वेत प्रकाश प्रिज्म से गुजरने पर किस रंग के प्रकाश का अधिकतम विचलन होता है। तो चार ऑप्शन आपको यहाँ देखिए, बैगनी, लाल, पीला, हरा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, बैगनी। क्या हो जाएगा, बैगनी। और लिखना आपको किस तरीके से है, सबसे पहले आपको क्या डालना है, खंड अ या सेक्शन ए, दोनों में से एक डालना है। किसी एक का आप डाल सकते हैं, दोनों नहीं डाल सकते, डाल सकते हैं लेकिन आपको इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, समय आपको बर्बाद होगा, ठीक है। आप सिर्फ हिंदी में लिख रहे हैं खंड अ डालेंगे, इंग्लिश में लिख रहे हैं तो खंड, अ, सेक्शन ए डालेंगे, ठीक है। दोनों आपको नहीं डालना है, ये चीज़ आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। अब देखिए जो क्वेश्चन है आपको इसी तरीके से लिखने होंगे। प्रश्न उत्तर संख्या नंबर एक लिखेंगे, उसके बाद क ख ग घ अंगा और च, इस तरीके से आप लिख देना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चंस को देखते हैं। जैसे इसमें क्वेश्चन दे रखा है, क्या दे रखा है कि श्वेत प्रकाश का प्रिज्म से गुजरने पर, मान लीजिए कोई हमारा क्या है, श्वेत प्रकाश है, प्रिज्म से गुजरने पर किस रंग के प्रकाश का अधिकतम विचलन होता है। तो कौन सा रंग ऐसा जिसका अधिकतम विचलन होता है, बैगनी। किसका, बैगनी रंग का, ठीक है। वैद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं, तो वैद्युत चुंबकीय तरंगे क्या होती हैं, अनुप्रस्थ होती हैं। क्या होती हैं, अनुप्रस्थ होती हैं, ठीक है। अगला देखिए क्या है, एक कुंडली में, ध्यान दीजिए क्या है मेरे प्यारे बच्चों, एक कुंडली में, एक कुंडली के सिरों के बीच 40 वोल्ट का प्रत्यावर्ती वोल्टेज आरोपित करने पर, क्या करने पर, 40 वोल्ट का प्रत्यावर्ती वोल्टेज आरोपित करने पर 80 मिली एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है। कितना, 80 मिली एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है। तो कुंडली का प्रेरण प्रतिघात होगा, जो कुंडली है उसका प्रेरण प्रतिघात क्या होगा, ध्यान दीजिएगा क्या हो जाएगा, 500 ओम, ठीक है। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। जीरो केल्विन ताप पर शुद्ध अर्धचालक है, तो जीरो केल्विन ताप पर शुद्ध अर्धचालक हमारा क्या होता है, विद्युत रोधी। क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, विद्युत रोधी होता है, ठीक है। तो ये चीज आपको याद कर लेनी है, सारे क्वेश्चंस को कराए जाएंगे बहुत ही अच्छी तरीके से, ठीक है। निम्नलिखित कण एक ही वेग से गतिमान है, मान लीजिए कोई हमारा कण है एक ही वेग से गतिमान है, तो न्यूनतम डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य वाला कण है, तो कौन सा होगा, अल्फा कण। क्या होगा, अल्फा कण आपका होगा, ठीक है। ये आपके लिए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए जो कि आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्या है, ध्यान दीजिएगा, संतुलित व्हीट स्टोन ब्रिज की प्रत्येक भुजा, क्या जो संतुलित व्हीट स्टोन ब्रिज है कि प्रत्येक भुजा तथा धारामापी का प्रतिरोध आर ओम है, कितना है? आर ओम है। नगण्य आंतरिक प्रतिरोध वाली बैटरी के सिरों के बीच जो प्रतिरोध होगा वो कितना होगा? तो वो भी कितना होगा मेरे प्यारे बच्चों? आर ओम होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अगला देखिए क्या है, सेक्शन बी की बात करेंगे, ठीक है। सेक्शन बी में देखिए खंड ब की बात करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को देख लीजिएगा तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या है, खंड ब, आपको क्या लिखना है, खंड ब सेक्शन बी आपको लिखे या ना लिखे आपके ऊपर डिपेंड करता है, इतना बहुत ज़्यादा खासा फर्क नहीं पड़ेगा आपके ऊपर। तो ये चीज़ है आपके लिए जानना, ठीक है। हम मानते हैं कि अगर आप सेक्शन ए भी लिख देते हैं तो आपको कोई कोई असर नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है मेरे प्यारे बच्चों आपके लिए, ठीक है। तो चलिए हम आपको आगे और बताते हैं, समझाने का प्रयास करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या है क्वेश्चन? प्रकाश वैद्युत प्रभाव में देहली तरंगदैर्ध्य से क्या तात्पर्य है? जो प्रकाश वैद्युत प्रभाव है उसमें देहली तरंगदैर्ध्य से क्या तात्पर्य है, चलिए इसके बारे में आपको बताते हैं। तो प्रश्नोत्तर संख्या नंबर दो के क की बात करेंगे तो किसी धातु पर आपतित प्रकाश की तरंगदैर्ध्य का, किस पर? किसी धातु पर आपतित प्रकाश की तरंगदैर्ध्य का वह अधिकतम मान, क्या? वह अधिकतम मान जिससे तरंगदैर्ध्य का प्रकाश, तरंगदैर्ध्य का प्रकाश धातु पृष्ठ से, ध्यान दीजिएगा कहां से, धातु पृष्ठ से प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित कर सके। तो यहाँ पे देखिए खंड ब की बात करेंगे, सेक्शन बी की बात करेंगे तो क्वेश्चन देखिए इसमें क्या दे रखा है, प्रकाश वैद्युत प्रभाव में देहली तरंग दैर्ध्य से क्या तात्पर्य है? किसमें? प्रकाश वैद्युत प्रभाव में देहली तरंग दैर्ध्य से क्या तात्पर्य है, इसका आपको अच्छी तरीके से करना है, ठीक है। तो लैम्डा जीरो का देखिए इस मान निकालना है आपको, अच्छी तरीके से समझना है। यहाँ पर सेक्शन बी की बात करेंगे, खंड ब की बात करेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या नंबर दो के क की बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, किसी धातु पर आपतित प्रकाश की तरंग दैर्ध्य क्या है, ध्यान दीजिएगा, किसी धातु पर आपतित प्रकाश की तरंग दैर्ध्य का वह अधिकतम मान, क्या? वह अधिकतम मान जिससे तरंग दैर्ध्य का प्रकाश, क्या? जिससे तरंग दैर्ध्य का जो प्रकाश है धातु पृष्ठ से प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित कर सके, क्या कर सके, धातु पृष्ठ से क्या कर सके, प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित कर सके, देहली तरंग दैर्ध्य कहलाता है। क्या कहलाता है, देहली तरंग दैर्ध्य कहलाता है। इसको लैम्डा जीरो से प्रदर्शित करते हैं, किससे, लैम्डा जीरो से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। ये आपके लिए हो जाएगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। प्रश्नोत्तर संख्या नंबर दो की बात करेंगे, ठीक है। तो हाइड्रोजन के वर्णक्रम स्पेक्ट्रम में, किसमें, हाइड्रोजन के वर्णक्रम स्पेक्ट्रम में दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या है, देखिए ध्यान दीजिए, क्वेश्चन देख लीजिए एक बार कि हाइड्रोजन परमाणु के वर्णक्रम में कौन सी श्रेणी पराबैंगनी भाग में होती है? ऐसी कौन सी श्रेणी है जो पराबैंगनी भाग में होती है? ठीक है, तो हाइड्रोजन के वर्णक्रम स्पेक्ट्रम में पराबैंगनी भाग में कौन सी होती है? लाइमन श्रेणी पाई जाती है। किस कौन सी श्रेणी पाई जाती है? लाइमन श्रेणी पाई जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, क्वेश्चन क्या है कि एक हेनरी अन्योन्य प्रेरण गुणांक की परिभाषा दीजिए। किसकी? एक हेनरी अन्योन्य प्रेरण गुणांक की परिभाषा दीजिए। ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यदि प्राथमिक कुंडली में, किसमें, प्रश्न नंबर दो के ग की बात करेंगे, यदि प्राथमिक कुंडली में एक एम्पियर की धारा, कितने एम्पियर की धारा, एक एम्पियर की धारा एक सेकेंड तक प्रवाहित की जाए तो, कहां तक, एक सेकेंड तक प्रवाहित की जाए तो द्वितीयक कुंडली में, किसमें, द्वितीयक कुंडली में उत्पन्न विद्युत वाहक बल E2, क्या, उत्पन्न विद्युत वाहक बल E2 अन्योन्य प्रेरण गुणांक यम के बराबर होता है। किसके? अन्योन्य प्रेरण गुणांक यम के बराबर होता है। ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन क्या है जो कि आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो इसमें क्या दे रखा है, एक तार को खींचकर दोगुनी लंबाई कर देते हैं। मान लीजिए कोई हमारा तार है, उसको खींचकर हम क्या कर देते हैं, दोगुनी लंबाई कर देते हैं। तार की प्रतिरोधकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? किस पर? तार की प्रतिरोधकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, आर डैश बराबर देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, R into L dash upon L का होल स्क्वायर। तो एल डैश बराबर क्या हो जाएगा, टू एल, या आर डैश बराबर R into two L upon L, ठीक है, का होल स्क्वायर। तो यहाँ क्या हो जाएगा, आर इंटू टू का स्क्वायर बराबर फोर आर. यहाँ पर देखिए इसको हम सॉल्व करें कितना आ जाएगा, फोर आर आपका आ जाएगा। अब देखिए अतः नए तार का जो नया प्रतिरोध है एन स्क्वायर गुना हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एन स्क्वायर गुना हो जाएगा। ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए क्या है जो कि आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो अंगा की बात करेंगे, बी बराबर क्या हो जाएगा, टू इंटू टेन की पावर माइनस फोर टेस्ला। क्या, टू इंटू टेन की पावर माइनस फोर टी। ठीक है, तो यहां से देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन हम आपको बात करेंगे, प्रश्न दो के अंगा की बात करेंगे। ठीक है, अंगा वाला क्वेश्चन क्या है आपके लिए यहाँ पर देखेंगे तो पाँच सेंटीमीटर लंबे तार को, किसको, पाँच सेंटीमीटर लंबे तार को टू इंटू टेन की पावर माइनस फोर टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है। ठीक है, क्या, पाँच सेंटीमीटर लंबे तार को टू इंटू टेन की पावर माइनस फोर, ठीक है। चलिए अब सेक्शन, सेक्शन सी की बात कर लेते हैं, खंड स की बात कर लेते हैं। ठीक है, तो आपको इस तरीके से डाल देना है। चलिए अगला देखिए क्या है हमारा, जो कि आपके लिए क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही महत्वपूर्ण है मेरे प्यारे बच्चों, इसको भी अच्छी तरीके से पढ़िएगा ताकि आपको एग्जाम में अच्छा से अच्छा नंबर मिल सके। सेक्शन सी की बात करेंगे और आपको हमारे साथ जुड़े रहना है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन क्या है, हाइगेंस के तरंग सिद्धांत के प्रकाश के परावर्तन की व्याख्या कीजिए। किसकी? हाइगेंस के तरंग सिद्धांत के से प्रकाश के परावर्तन की व्याख्या कीजिए। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस सिद्धांत के अनुसार, सिद्धांत के अनुसार क्या हो जाएगा, प्रकाश तरंगों के रूप में गमन करता है। जो प्रकाश होता है वो तरंगों के रूप में गमन करता है। प्रकाश स्रोत से निकलकर ये प्रकाश तरंग, प्रकाश स्रोत से निकलकर जो प्रकाश तरंग है ना मेरे प्यारे बच्चों, वो ध्यान दीजिए कहाँ जाती है। अगर इसके बारे में हम चर्चा करें तो क्या होगा, प्रकाश तरंग चारों दिशाओं में निर्वात में प्रकाश की चाल से चलता है। कहाँ से देखिए, चारों दिशाओं में क्या करता है, प्रकाश की चाल से निर्वात में चलता है, ठीक है। तो ये आपके लिए हो जाएगा जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत ही महत्वपूर्ण भी है, ठीक है। तो आप सभी को हमारे साथ जुड़े रहना, अच्छी तरीके से तैयारी करते रहना है, क्योंकि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपके लिए क्या है जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण भी है, ठीक है। तो आप सभी को क्वेश्चंस को अच्छी तरीके से पढ़ते रहना है। क्वेश्चन अगला के देखिए क्या है, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है मेरे प्यारे बच्चों। तो आप सभी को देखिए क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी क्या है, बैंड अंतराल ऊर्जा के आधार पर, किसके आधार पर, बैंड अंतराल ऊर्जा के आधार पर। यहाँ पर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, तो आधार पर चालक विद्युत रोधी तथा अर्धचालक में अंतर बताइए। किसमें, चालक विद्युत रोधी तथा अर्धचालक में क्या बताना है, अंतर बताना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, आ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण। ये क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, बहुत ही आ, सिंपल सा है। देखिए यहाँ पर हमने आपको एक बार इसको बता रखा है, क्या बता रखा है, चालक वे पदार्थ होते हैं जो अपने अंदर से आवेश को आसानी से प्रवाहित करने देते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, चालक कहते हैं। अचालक की बात करेंगे, अचालक वे होते हैं जो अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को आसानी से प्रवाहित नहीं होने देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चालक क्या होते हैं, वे पदार्थ जिनमें वैद्युत आवेश आसानी से प्रवाहित हो सके तथा जिनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन बड़ी संख्या में उपस्थित रहते हों, चालक कहलाते हैं, ठीक है। अचालक की बात करेंगे तो वे पदार्थ जिनमें वैद्युत आवेश कठिनता से प्रवाहित हो, क्या हो, वैद्युत आवेश क्या हो, कठिनता से प्रवाहित हो तथा जिनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते, जिसमें क्या होते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते अथवा कम संख्या में होते हैं, अचालक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, अचालक कहलाते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए हो जाएगा। आगे देखिए अर्धचालक किसे कहते हैं, वे पदार्थ जिनकी वैद्युत चालकता चालकों एवं अचालकों के मध्य होता है। वे पदार्थ जिनकी जो वैद्युत चालकता होती है, आ, वे पदार्थ जिनकी वैद्युत चालकता चालकों एवं अचालकों के मध्य होता है, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। देखिए ध्यान दीजिएगा, अर्धचालक कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं, अर्धचालक कहलाते हैं। जैसे कि कार्बन, सिलिकॉन तथा जर्मेनियम अर्धचालक हैं। क्या हैं, अर्धचालक हैं। ये पदार्थ न तो पूर्ण रूप से चालक होता है और न ही पूर्ण रूप से क्या होता है, अचालक होता है, ठीक है। तो ये आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। इन सभी क्वेश्चंस को आप अच्छी तरीके से करते रहेंगे तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चों। देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दिए गए वैद्युत परिपथ की सहायता से प्रत्येक संधारित्र पर आवेश की गणना कीजिए। तो प्रत्येक संधारित्र पर आवेश की गणना करना है आपको, ठीक है। और अगला देखिए क्या है, परावर्ती दूरदर्शी का नामांकित किरण आरेख बनाइए, ठीक है। दोनों क्वेश्चन को अच्छी तरीके से लिख लीजिए, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही महत्वपूर्ण भी है, ठीक है। तो ये आपका पहला क्वेश्चन हो जाएगा, इसको आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, जो आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा यहाँ पर से, ठीक है। इसको भी आप अच्छी तरीके से स्क्रीनशॉट कर लेंगे, ठीक है। प्रश्न संख्या नंबर तीन की बात करेंगे, परावर्ती दूरदर्शी का किरण आरेख, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन प्रश्न नंबर चार की बात करेंगे, जो कि आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है, बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए इसकी भी बात कर लेते हैं और आपको अच्छी तरीके से समझाने का प्रयास करते हैं, ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चों। खंड द की बात करेंगे, सेक्शन डी की बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या दे रखा है, व्हीट स्टोन ब्रिज का सिद्धांत क्या है, किसका, व्हीट स्टोन ब्रिज का सिद्धांत क्या है, किरचॉफ नियम की सहायता से इसे प्राप्त कीजिए, ठीक है। तो व्हीट स्टोन ब्रिज का सिद्धांत क्या है, किरचॉफ नियम की सहायता से प्राप्त कीजिए। तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बेहद ही महत्वपूर्ण है। व्हीट स्टोन सेतु नामक वैज्ञानिक ने प्रतिरोधों की एक विशेष अवस्था का आविष्कार किया। जो व्हीट स्टोन नामक वैज्ञानिक थे, उन्होंने क्या किया कि एक विशेष अवस्था का आविष्कार किया जिसे व्हीट स्टोन सेतु का नियम कहते हैं। क्या कहते हैं, व्हीट स्टोन सेतु का नियम कहते हैं। इसमें अज्ञात तारों का प्रतिरोध ज्ञात किया जाता है। इसमें क्या किया जाता है, अज्ञात तारों का प्रतिरोध ज्ञात किया जाता है, ठीक है। आगे देखिए किरचॉफ के नियम, देखिए ये आपके लिए किरचॉफ के नियम है, तो आप सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट जल्दी से मान लीजिए, ठीक है। अगला देखिए क्या है, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो आगे चलिए, आगे आपको बताते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। बंद पास, इसमें क्या लिखेंगे, बंद पास बी सी डी बी में I three Q minus I four S minus I G G बराबर जीरो, समीकरण नंबर छः। ये आपको कर लेना है, टोटल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आपको अच्छी तरीके से स्क्रीनशॉट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद चार के ख की बात करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या है कि एक 90 डिग्री कोण वाले प्रिज्म के पृष्ठ ए बी पर, कहाँ पर, एक 90 डिग्री कोण वाले प्रिज्म के पृष्ठ ए बी पर एक वर्णीय प्रकाश की किरण, जो जो एक वर्णीय प्रकाश है उसकी किरण चित्रानुसार आपतित होती है। क्या होती है, चित्रानुसार आपतित होती है। तो अपवर्तन के पश्चात निर्गत किरण, जो निर्गत किरण है पृष्ठ बीसी से, ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बीसी से स्पर्शवत निकलती है, किसे निकलती है, स्पर्शवत निकलती है। तो प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक आपको निकालना है, ठीक है। तो ये आपके लिए हो जाएगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसको आपको स्क्रीनशॉट करना है, उसके बाद यहाँ पे आपको करना है, ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण भी है, ठीक है। ये आपको पूरा कर लेना है। अगला देखिए प्रश्नोत्तर नंबर संख्या चार के ग की बात करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए इसकी हम अच्छी तरीके से बात करते हैं और आपको अच्छी तरीके से समझाने का प्रयास करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो आप सभी को बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर क्या है क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्वेश्चन क्या दे रखा है, क्वेश्चन हम पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए अगर हम ग की बात करते हैं, परिपथ चित्र की सहायता से पीएन संधि डायोड की अर्ध तरंग दृष्टिकरण क्रिया समझाइए। किसकी? परिपथ चित्र की सहायता से पीएन संधि डायोड की अर्ध तरंग दृष्टिकरण क्रिया समझाइए। ठीक है, तो चलिए इसको हम आपको अच्छी तरीके से समझाते हैं, बताने का प्रयास करें। इसमें क्या हो जाएगा, जब निवेशी एसी वोल्टेज के, किसमें, जब निवेशी एसी वोल्टेज के आधे चक्र में, ठीक है, किसमें, आधे चक्र में ट्रांसफार्मर की द्वितीय कुंडली का ए सिरा बी सिरे से सापेक्ष धनात्मक होता है। क्या होता है, जो हमारा ट्रांसफार्मर होता है, ट्रांसफार्मर की द्वितीय कुंडली का जो ए सिरा है बी सिरे के सापेक्ष धनात्मक होता है, तो संधि डायोड अग्र अभिनत होता है। क्या होता है, अग्र अभिनत होता है। तो संधि डायोड के परिणाम स्वरूप लोड प्रतिरोध आरएल में प्राप्त निर्गत वोल्टता में केवल धन भाग ही प्राप्त होते हैं। इस स्थिति में लोड प्रतिरोध में धारा सी से डी की ओर प्रवाहित होता है। जो धारा है सी से डी की ओर प्रवाहित होगा। निवेशी एसी वोल्टेज के अगले आधे चक्र में ट्रांसफार्मर के द्वितीय कुंडली का ए सिरा बी सिरे के सापेक्ष ऋणात्मक होता है, तो संधि डायोड उत्क्रम अभिनत हो जाता है। इस दशा में प्रतिरोध आरएल में धारा शून्य रहता है। इस प्रकार मुख्यतः धारा निवेशी वोल्टेज पहुंचने से आधे चक्र में ही प्रवाहित होता है तथा शेष आधे चक्र, आधे चक्र में क्या होता है, कट जाते हैं। इस प्रकार उच्चावित धारा लोड प्रतिरोध के आर पार प्राप्त रहता है। चित्र बी में निचले भाग में धारा का तरंग रूप दर्शाया गया है, जिसमें थोड़ा थोड़ा दूर पर अर्थात थोड़ी थोड़ी दर में धारा के एकादशीय स्पंद दिखाई देते हैं। इस प्रकार संधि डायोड एक अर्ध तरंग दृष्टिकारी की भांति कार्य करता है। ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो ये आपके लिए कुछ फिगर है जो आपको लिख लेना है, अच्छी तरीके से बना लेना है। ठीक है, अगला देखिए चार के चार के घ की बात करेंगे तो एम्पियर का परिपथीय नियम क्या है, इसकी सहायता से अनंत लंबाई के सीधे धारावाहिक तार में आर दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र स्थापित कीजिए। तो इसको भी अच्छी तरीके से आप स्क्रीनशॉट कर लेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको करेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस पेज को पूरा कर लेंगे। ठीक है, जो आपका आंसर आएगा उसको देख लेना है। चलिए अगला देखिए क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, देखिए जो क्वेश्चन न्यूमेरिकली हैं उसको बताने में थोड़ा टाइम लगता है। यहाँ पे देखिए आपको हमको बताना है कि कौन कौन से क्वेश्चन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बस वही हमारा मेन मकसद है। ठीक है, स्वप्रेरण गुणांक की परिभाषा दीजिए। किसकी? स्वप्रेरण गुणांक की परिभाषा दीजिए। एक कुंडली में वैद्युत धारा पाँच मिली सेकेंड में, जो एक कुंडली है उसमें वैद्युत धारा जो है पाँच मिली सेकेंड में दो एम्पियर से बारह एम्पियर हो जाती है। कितना? दो एम्पियर से बारह एम्पियर हो जाती है। यदि कुंडली में प्रेरित वैद्युत वाहक बल अड़तालीस वोल्ट उत्पन्न हो, क्या हो, अड़तालीस वोल्ट उत्पन्न हो, तब कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है? तो कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक आपको निकालना है। ठीक है, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को भी अच्छी तरीके से कर लीजिएगा, आपके सामने दिख रहा है, ठीक है। पूरा स्क्रीनशॉट इसका मार के आपको कॉपी में लिख लेना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है आपके लिए, ठीक है। क्वेश्चन देखिए क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। पाँच के क की बात करेंगे, ठीक है। तो 1.5 अपवर्तनांक वाले, क्या 1.5 अपवर्तनांक वाले एक समतल अवतल लेंस के, किसके, एक समतल अवतल लेंस के अवतल पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है। कितना है वक्रता त्रिज्या, कितना है, 10 सेंटीमीटर है। तो 1.6 अपवर्तनांक वाले, कितना, 1.6 अपवर्तनांक वाले अपवर्तनांक वाले द्रव में लेंस को डुबाने पर इसकी फोकस दूरी पर प्रकृति क्या होगी, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो ये आपके लिए क्वेश्चन है, इसको आप लोग पूरा क्या लगा लीजिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए अगला देखिए क्या है, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, बेहद महत्वपूर्ण है। चार पाँच ख की बात करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, पाँच ख की बात करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या है यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि प्रकाश का विवर्तन क्या है, जो प्रकाश का विवर्तन है वह क्या है। एकल झिर्री की सहायता से विवर्तन प्रतिरूप में केंद्रीय उच्चिष्ट की कोणीय चौड़ाई का सूत्र प्राप्त कीजिए, ठीक है। तो ये आपके लिए क्वेश्चन आंसर आपके लिए है, ठीक है। प्रथम विवर्तन क्या है, ध्यान दीजिएगा, जब प्रकाश किसी अवरोध या द्वारक पर जिसका आकार प्रकाश के तरंगदैर्ध्य के क्रम का हो आपतित होता है तो अवरोध या द्वारक के किनारों पर प्रकाश ऋजुरेखीय संचरण में से आपतित होकर मुड़ जाता है। जिस स्थान पर ज्यामितीय छाया बनना चाहिए था वहां भी कुछ प्रकार पहुंच जा, प्रकाश पहुंच जाता है। अवरोध या द्वारक के किनारों पर प्रकाश का मुड़ना प्रकाश का विवर्तन कहलाता है, ठीक है। ये आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए, केंद्रीय उच्चिष्ट के लिए चौड़ाई का सूत्र क्या हो जाएगा यहाँ पर, केंद्रीय उच्चिष्ट की कोणीय चौड़ाई थीटा प्लस थीटा बराबर टू थीटा यानी टू लैम्डा अपान ई। तो यदि लेंस एल टू की फोकस दूरी एफ हो जो रेखा छिद्र ए बी के काफ़ी समीप रखा हो तो इससे दूरस्थ पर्दे पर केंद्रीय उच्चिष्ट का जो रेखीय चौड़ाई निम्न प्रकार से ज्ञात की जाती है। कैसे, ध्यान दीजिएगा, ये आपका हो जाएगा, इसको आप पूरा स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिए पाँच के ग की बात करेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी है। क्या है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों के अनुगमन वेग से क्या तात्पर्य है। एक चालक में अनुगमन वेग व प्रवाहित धारा में संबंध का सूत्र प्राप्त कीजिए, ठीक है। तो ये आपके लिए हो जाएगा, इसको भी आपको पूरा स्क्रीनशॉट कर लेना है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए, इसको भी आपको अच्छी तरीके से कर लेना है, ठीक है, इसको भी आपको कर लेना है। चलिए अगला देखिए, अगला आपको बताते हैं क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। पाँच के घ की बात करेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है।
बोर के परमाणु मॉडल के आधार पर, किसके बोर के परमाणु मॉडल के आधार पर सिद्ध कीजिए कि परमाणु की अस्थायी कक्षाओं की त्रिज्याएं मुख्यतः क्वांटम संख्या के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होती हैं। तो ये भी आपको अच्छी तरीके से प्रूव कर लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं है, तो इसको भी स्क्रीनशॉट कर लेना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंगा की बात करते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए हो जाएगा अंगा क्या है, किसी समतल वैद्युत चुंबकीय तरंग में, किसमें, किसी समतल वैद्युत चुंबकीय तरंग में वैद्युत क्षेत्र का समीकरण है। तो वैद्युत क्षेत्र का समीकरण क्या है, ई, ई जेड बराबर nine sine ninety sine point five into ten की power three x plus one point five into ten की power eleven T V upon M ज्ञात कीजिए, ठीक है। ये आपके लिए हो जाएगा। तो यहाँ पर तरंग की चुंबकीय आवृत्ति का तथा तरंग दैर्ध्य निकालना है, चुंबकीय क्षेत्र का समीकरण आपको निकालना है, ठीक है। ये आपके लिए हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण, इसको भी अच्छी तरीके से आप लोग स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, ठीक है। ये भी आपके लिए है। अगला क्वेश्चन देखिए, सेक्शन यह की बात करेंगे जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए सेक्शन यह की बात करते हैं, ठीक है, आपके लिए। यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या है कि दिए गए परिपथ की सहायता से ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है, प्रत्येक प्रतिरोध में प्रवाहित धारा और ई वन सेल के सिरों की वोल्टता, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा, ई वन बराबर फोर वोल्ट, ई टू बराबर एट वोल्ट, आर वन बराबर point five ohm, R two बराबर एक ओम, ठीक है। या यहाँ पर क्या हो जाएगा, four point five ohm, three ohm और सिक्स ओम, ठीक है, ये आपके लिए हो जाएगा। अथवा यहाँ पर क्या हो जाएगा, विशिष्ट प्रतिरोध की परिभाषा तथा मात्रक लिखिए। किसका, विशिष्ट प्रतिरोध की परिभाषा तथा मात्रक लिखिए। या 20 सेंटीमीटर लंबे तार को खींचकर इसकी लंबाई में, ठीक है, इसकी लंबाई में 25% की वृद्धि की जाती है तो नए तार के प्रतिरोध में प्रतिशत वृद्धि की गणना कीजिए, ठीक है। ये आपके लिए हो जाएगा जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है। तो इसको भी अच्छी तरीके से मोटे मोटे तौर पर आप स्क्रीनशॉट कर सकते हैं जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आपके लिए हो जाएगा। अगला देखिए क्या है, अगला बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रश्नोत्तर संख्या नंबर सात की बात करेंगे, ठीक है। तो दो समांतर तारों के बीच, किसके, दो समांतर तारों के बीच माना दो लंबे समांतर व सीधे चालक तार ए बी व सी डी निर्वात के पास पास कागज के तल में रखे हैं, जिनमें क्रमशः आई वन व आई टू एम्पियर की धाराएं हैं तथा तारों के बीच की दूरी कितना है, आर मीटर है, ठीक है। तो ये आपको मोटे तौर पर कर लेना है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसको भी आप अच्छी तरीके से स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है जो कि आपके लिए वेरी वेरी आठवां नंबर की बात करेंगे, ठीक है। एम्पियर की परिभाषा भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, आ, क्या है हमारा मेरे प्यारे बच्चों, आठवां क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन क्या कर रहा है, क्वेश्चन क्या कर रहा है कि दस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले, कितना? दस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस के बाईं ओर, कहाँ पर? उत्तल लेंस के बाईं ओर बीस सेंटीमीटर की दूरी पर एक वस्तु स्थित है। इस लेंस से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर 12.5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का दूसरा उत्तल लेंस रखा है। चित्र देखें, अंतिम प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति तथा आवर्धन ज्ञात कीजिए। ठीक है, ये आपको निकालना है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, आप फिगर अच्छी तरीके से देख लीजिए और इसको अच्छी तरीके से स्क्रीनशॉट मार लीजिए। ठीक है, आपको लिख लेना है इसको अच्छी तरीके से। ठीक है, इसको अच्छी तरीके से आपको लिख लेना है। ठीक, चलिए अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्या है क्वेश्चन, गॉस का नियम। आपको देखिए नौवां नंबर सिंपल सी बात है, गॉस का नियम पूछ रहा है तो आपको गॉस का नियम अच्छी तरीके से पूरा प्रूव कर देना है। ठीक है, तो ये इस तरीके से आपको कर देना है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चों, तो ये मोटे तौर पर आपके लिए सवाल हो जाएगा। तो ये पूरा मॉडल पेपर देखिए आपके लिए था, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है मेरे प्यारे बच्चों। अगर आपको वीडियो पसंद आती है, आप चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।